साथियों, आप सभी के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग मध्यकालीन भारत का इतिहास नामक जो पुस्तक है सौरभ कुमार चौबे जी की, इस पुस्तक में प्रत्येक चैप्टर के बाद जो है प्रश्न दिए गए हैं, उन प्रश्नों को यहाँ पर हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। और आज के वीडियो में हम लोग जो इसका जो चैप्टर है सूफीवाद एवं भक्ति आंदोलन, तो सूफीवाद एवं भक्ति आंदोलन समेत जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न है उन प्रश्नों को यहाँ पर हम लोग उत्तर के साथ देखेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। और ये सारे प्रश्न आपके जो भी प्रतियोगी परीक्षा होती है उन सभी के लिए काफी महत्वपूर्ण है। इसमें पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्म स्थान कौन सा था? शेख निजामुद्दीन औलिया का, तो इनका जो जन्म स्थान था वो क्या था? बदायूं था। क्या था? बदायूं, जहां पर इनका जन्म 1236 में होता। तो ध्यान रखिएगा निजामुद्दीन औलिया के बारे में। और इनकी मृत्यु कहाँ पे होती है? दिल्ली में होती है। और ये बाबा फरीद के शिष्य थे। आगे बढ़ते हैं, भक्ति का रुद्र संप्रदाय, भक्ति का रुद्र संप्रदाय निम्नलिखित में से किसने सम, किससे संबंध है? तो ये वल्लभाचार्य जी से संबंध है, जिनका जन्म बनारस में हुआ था और मृत्यु भी बनारस में होती है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने अमृतसर की नींव डाली थी? तो गुरु रामदास ने। गुरु रामदास ने जो सिख जो धर्म रहता है इसके चौथे गुरु थे, इन्होंने अमृतसर की नींव डाली थी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस विद्वान को हुज्जत उल इस्लाम कहा गया है? हुज्जत उल इस्लाम ये कहा गया है आपका शेख जुनेद अल गजाली को, शेख जुनेद अल गजाली को कहा गया है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन को, ख्वाजा कुतुबुद्दीन को बख्तियार की उपाधि किसने दी थी? तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन को बख्तियार की उपाधि ख्वाजा मोइनुद्दीन मोइनुद्दीन चिश्ती ने दी थी। ये जो ख्वाजा कुतुबुद्दीन थे, ये या कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का पूरा नाम था, ये मोइनुद्दीन चिश्ती के शिष्य थे। आगे बढ़ते हैं, कलंदरिया संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? कलंदरिया संप्रदाय की स्थापना जो है अब्दुल अजीज मक्की ने। किसने की थी? अब्दुल अजीज मक्की ने की थी, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने कामरूप एवं कूच बिहार में वैष्णव धर्म का प्रवर्तन किया था? तो यहां पर इसका प्रवर्तन किसने किया था? शंकर देव ने, ठीक है, कामरूप अर्थात असम में और कूच बिहार में शंकर देव ने। वह सूफी संत कौन थे जिसे युग का श्रेष्ठतम संगीतज्ञ संगीतज्ञ माना जाता था? तो ये कौन थे? पीर बोधन, पीर बोधन। दारा शिकोह किस सूफी सिलसिले का अनुयायी था? तो ये सुहरावर्दी, किस सूफी नहीं, कादरी संप्रदाय, कादरी जो सिलसिला था उसका अनुयायी था। दारा शिकोह कादरी सूफी सिलसिले का अनुयायी था, याद रखिएगा, कई बार प्रश्न पूछा गया है। निम्नलिखित सूफी सिलसिलों में किसने रहस्यात्मक संगीत के अभ्यास पर विशेष जोर दिया था? तो ये जोर दिया था चिश्ती संप्रदाय ने। अगला है, यहाँ पे दो सूचियां दी गई हैं, आध्यात्मिक मत और उनके आध्यात्मिक प्रमुख कौन है, ये हमें यहाँ पर सुमेलित करना है। तो यहाँ पर देखिए, चिश्तिया सिलसिला, चिश्ती सिलसिला के जो प्रमुख थे, आध्यात्मिक प्रमुख वो कौन थे? ये शेख हमीदुद्दीन थे, शेख हमीदुद्दीन। तो तीन से मिला दीजिए। नक्शबंदिया सिलसिले के, नक्शबंदिया सिलसिले के थे शेख अहमद सरहिंदी, वन से मिला दीजिए। कादरी सिलसिला के, कादरी सिलसिला के थे सैयद मखदूम मोहम्मद जिलानी, सैयद मखदूम मोहम्मद जिलानी, तो चार से मिला दीजिए। सुहरावर्दी सिलसिले के, सुहरावर्दी सिलसिले के Sheikh Bahauddin Zakariya, Sheikh Bahauddin Zakariya, three one four two, three one four two C option हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने वेदांत सूत्र की संस्कृत में टीका लिखी? निम्नलिखित किस भक्ति संत ने वेदांत सूत्र की संस्कृत में टीका लिखी थी? वल्लभाचार्य जी ने। किसने लिखी थी? वल्लभाचार्य जी ने। मध्यकालीन भारत का वह कौन संत कवि था, कौन संत कवि था जिसने षड दर्शन के मूल्यों को अस्वीकार किया तथा निपक मार्ग का अनुमोदन किया था? तो ये कौन थे? बाबू दयाल। बाबू दयाल ने थे जो थे, इन्होंने षड दर्शन के मूल्यों को अस्वीकार किया तथा निपक मार्ग का अनुमोदन किया। अगला है, दो सूचियाँ दी गई हैं, इन्हें हमें सुमेलित करना। एक तरफ जो भक्ति संत हैं और उन्होंने उनका जो संप्रदाय था उससे संबंधित ये प्रश्न है। देखिए रामानुजा का सं, जो संबंध था रामानुजा का, ये किससे था? द्वैत, राम, एक सेकंड, रामानुजा का जो संबंध था ये आपका विशिष्टाद्वैत से था। चार से मिला दीजिए, विशिष्टाद्वैत से। वहीं मध्वाचार्य का संबंध, मध्वाचार्य का संबंध द्वैतवाद से था। तीन से मिला दीजिए। निम्बकाचार्य का संबंध जो है ये द्वैताद्वैत से, निम्बकाचार्य का संबंध द्वैताद्वैतवाद से था। दो से मिला दीजिए। वल्लभाचार्य का संबंध शुद्धाद्वैत से, वल्लभाचार्य का संबंध शुद्धाद्वैत से था। तो वन से मिला दीजिए, तो four three two one A option हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है अधोलिखित संतों का सही तिथि क्रम क्या है? तो सही तिथि क्रम यदि आप यहाँ पर देखें तो देखिए इनमें सबसे पहले शंकराचार्य आएँगे तो दो, शंकराचार्य जी के बाद जो है रामानुज आएँगे वन, फिर आपके शंकरदेव आएँगे तीन, फिर दादू आएँगे, तो ये चार हो जाएगा। Two one three four, two one three four D option हो जाएगा। अगला है दो सूचियाँ दी गई हैं, इन्हें हमें सुमेलित करना है, इन्हें सुमेलित करना है। तो देखिए यहाँ पर सदउद्दीन, सदउद्दीन आरिफ, इनका संबंध किससे है? सुहरावर्दी संप्रदाय से, तो वन से मिला दीजिए। सरफुद्दीन याहिया मनिहारी, इनका संबंध फिरदोशिया से है, दो से मिला दीजिए, फिर दोशिया से। निजामुद्दीन औलिया, इनका संबंध जो है निजामुद्दीन औलिया का संबंध जो है चिश्ती सिलसिले से है, तीन से मिलाइए। मोहम्मद गौस का सतारी सिलसिले से, चार से मिला दीजिए, one two three four A option हो जाएगा। अगला है फिर से दो सूचियां दी गई हैं, देखिए यहाँ पर भक्ति संत हैं और वो किस जाति व्यवस्था से आए थे उसको यहाँ पर हमें सुमिलित करना है। देखिए कबीरदास जो है, कबीरदास, इनका संबंध किससे था? जुलाहे परिवार से थे, चार। रैदास का संबंध, रै रैदास का संबंध यदि आप देखें तो इनका संबंध मोची परिवार से था, तीन से मिला दीजिए। सेना का, सेना जो थे ये नाई थे, सेना जो थे ये नाई थे, दो से मिलाई धन्ना किसान थे, वन। देखिए कबीर, जुलाहा, रैदास, मोची, सेना, नाई, धन्ना, किसान। तो four three two one, four three two one B option हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित निम्नलिखित सूचियों में से कौन मुजद्दीद मुजद्दीद अथवा सुधारक के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये शेख अहमद सरहिंदी को, शेख अहमद सरहिंदी को। पुष्टि मार्ग के संस्थापक कौन थे? पुष्टि मार्ग के संस्थापक वल्लभाचार्य जी थे। कौन थे? वल्लभाचार्य जी थे। आगे बढ़ते हैं। शेख निजामुद्दीन औलिया ने आईने हिंद, शेख निजामुद्दीन औलिया ने आईने हिंद या भारत दर्पण की उपाधि किससे, किसे विभूषित किया था? तो अपने अपने शिष्य शेख सिराजुद्दीन उस्मानी, इनके दो प्रमुख शिष्य थे, एक थे शेख सिराजुद्दीन उस्मानी जिन्हें आईने हिंद की उपाधि दी थी, दूसरे थे अमीर खुसरो जिन्हें तरकुल्लाह की उपाधि दी थी। आगे बढ़ते हैं, महाराष्ट्र के निम्नलिखित संतों का सही कालानुक्रम नीचे दिए गए कूट से निर्दिष्ट करना है। तो यहाँ पर देखिए ये चार लोग हैं, एकनाथ, रामदास, तुकाराम, नामदेव। इसमें से नामदेव का जो टाइम पीरियड है वो 1270 से 1350 है, 1270 से 1350 सबसे पहले ही आ जाएंगे। फिर इसके बाद एकनाथ जी 1533 से 1599 वन, फिर तुकाराम पंद्रह सौ अट्ठानवे से 1650 तीन, फिर सबसे लास्ट में रामदास आएंगे इनमें से, इन चारों में से, तो यहाँ पर दो हो जाएंगे। ठीक है, four one three two, four one three two आपका यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा। तो इस चीज को यहाँ पर आपको ये याद रखना है। ठीक है, यहाँ देखिए यदि यहाँ पे संत ज्ञानेश्वर जी होते तो संत ज्ञानेश्वर पहले आते, संत ज्ञानेश्वर, फिर उसके बाद नामदेव, फिर एकनाथ, फिर तुकाराम, फिर रामदास। आगे बढ़ते हैं, दक्षिण तट के मोपलाओं को किसके शिष्यों ने इस्लाम में धर्मांतरित किया था? अब्दुल्ला खर्राजी के, अब्दुल्ला खर्राजी के। निम्नलिखित सूफियों में से किसको अलख कहा जाता था? अलख अब्दुल कद्दूस गंगोही, कद्दूस गंगोही को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, योग कलंदर नामक पुस्तक के रचयिता कौन थे? योग कलंदर सैयद मुर्तजा, सैयद मुर्तजा। निम्नलिखित में से कौन वैष्णव धर्म के सनक संप्रदाय के आचार्य थे? सनक संप्रदाय के आचार्य कौन थे वैष्णव धर्म में? निम्बकाचार्य थे। कौन थे? निम्बकाचार्य थे। निम्नलिखित में किसने कभी संन्यास ग्रहण नहीं किया था? वल्लभाचार्य जी ने, जिनका जन्म बनारस में और मृत्यु भी बनारस में होती है, इन्होंने कभी भी संन्यास ग्रहण नहीं किया था। ध्यान रखिएगा, चैतन्य, रामानुज और ज्ञानेश्वर ने जो है संन्यास ग्रहण किया था, परंतु वल्लभाचार्य जी ने नहीं किया था। अगला है, सूफियों में किसे तुर्कुल्लाह की पदवी दी गई थी? तो अमीर खुसरो को। ठीक है, शेख निजामुद्दीन औलिया के ये शिष्य थे, इन्हें जो है किसकी उपाधि दी गई थी? तरकुल्लाह की उपाधि दी गई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं। 29 क्या है? 29, चैतन्य ने भक्ति आंदोलन में जो विशेषता जोड़ी वह क्या थी? देखिए चैतन्य का जो कह सकते हैं टाइम पीरियड रहता है ये है आपका 1486 से 1533। इन्होंने जो है भक्ति आंदोलन में कीर्तन, कीर्तन की विशेषता जोड़ी थी। किसकी? कीर्तन की। ठीक है, और ध्यान रखिएगा इनके द्वारा जो है गोसाई संत की स्थापना की गई थी और अचिंत्य, इनका जो दार्शनिक सिद्धांत था वो अचिंत अचिंत भेदाभेद था। आगे बढ़ते हैं। हुजूर साहब द्वारा, हुजूर साहब द्वारा सॉरी, हुजूर साहब का गुरुद्वारा किसकी याद में बना था? तो ये गुरु गोविंद सिंह की याद में बना था। किसकी? गुरु गोविंद सिंह, जो कि सिख धर्म के दसवें गुरु थे। सूफी विचारधारा में तर्क ए दुनिया, तर्क ए दुनिया का अर्थ क्या है? विश्व का परित्याग है। निम्नलिखित में से किस सूफी संत ने योगिक क्रिया को अपनाया और सिद्ध कहलाए थे? तो ये ये थे निजामुद्दीन औलिया। सूफी संत ने योगिक क्रिया को अपनाया और सिद्ध कहलाए निजामुद्दीन औलिया। इल्मे इलाही मोहम्मदी, इल्मे इलाही मोहम्मदी नामक रहस्यवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किस सूफी संत ने किया था? ख्वाजा मीर दर्द ने। ख्वाजा मीर दर्द ने इल्मे इलाही मोहम्मदी नामक रहस्यवादी सिद्धांत का। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसका निधन वाराणसी में हुआ था? तो वल्लभाचार्य जी का। देखिए वल्लभाचार्य जी जिनका जो टाइम पीरियड है ये चौदह सौ नवासी, चौदह सौ नवासी में इनका जन्म होता है और पंद्रह सौ इकतीस में मृत्यु होती है। इनका जन्म और मृत्यु दोनों ही वाराणसी में हुई थी, ठीक है, हुआ था। इनका जो मत था वो शुद्धाद्वैतवाद था, शुद्धाद्वैतवाद संप्रदाय रुद्र संप्रदाय और मार्ग पुष्टि मार्ग था। तो ये चीजें आप यहाँ पर याद रखिएगा। तो देखिए वल्लभाचार्य कृष्ण मार्गी शाखा के प्रसिद्ध संत थे। ये मूलतः तेलंग ब्राह्मण थे, ठीक है, और वे दक्षिण में कृष्णदेव राय के दरबार से भी संबंधित थे और आजीवन गृहस्थ थे। इन्होंने संन्यास ग्रहण नहीं किया, ध्यान रखिए वल्लभाचार्य जी ने संन्यास ग्रहण नहीं किया था। ये जीवन भर गृहस्थ थे और ये आपका दक्षिण में कृष्णदेव राय के दरबार से भी संबंधित थे। ये तेलंग ब्राह्मण थे और ये कृष्ण मार्गी शाखा के प्रसिद्ध संत थे, मतलब ये कृष्ण को अपना आराध्य मानते थे। मराठा संत, मराठा संत रामदास, मराठा संत रामदास किस सुख, किस सिख गुरु से मिले थे? तो गुरु हरगोबिंद, गुरु हरगोबिंद से मिले थे, ठीक है, गुरु हरगोबिंद। अगला है, सिख परंपरा के अनुसार निम्नलिखित में से किस सूफी संत को हर मंदिर की, हर मंदिर, मंदिर का नाम है हर मंदिर की स्थापना का श्रेय दिया जाता है? तो मियां मीर को। किसको? मियां मीर को। आगे बढ़ते हैं, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। राधा एवं कृष्ण की भक्ति को लोकप्रिय बनाने वाले वैष्णव संत कौन थे? तो ये हैं चैतन्य, चैतन्य है। सफीनत उल औलिया, सफीनत उल औलिया का लेखक कौन है? तो सफीनत उल औलिया के लेखक दारा शिकोह। कौन है? दारा शिकोह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चिश्ती संप्रदाय के निम्नलिखित संतों को तिथि के अनुसार क्रमबद्ध करना है। यहाँ पर ये जो चार लोग दिए गए हैं, तो देखिए इसमें सैयद शेख निजामुद्दीन औलिया, सैयद मोहम्मद गेसुदराज जिन्हें बंदा नवाज कहते हैं, बा, बाबा फरीद गंज शकर उर्फ बाबा फरीद तथा शेख नासरुद्दीन चिरागे देहलवी। तो इनमें सबसे पहले कौन आएंगे इन चारों में? सबसे पहले बाबा फरीद गंज शकरिया उर्फ बाबा फरीद आएंगे, तो यहाँ पर तीन हो जाएंगे। और इनके शिष्य थे शेख निजामुद्दीन औलिया, तो फिर वे आ जाएंगे, ठीक है। शेख निजामुद्दीन औलिया के ही शिष्य थे शेख नासरुद्दीन चिरागे देहलवी, तो चार हो जाएँगे। और सबसे लास्ट में कौन आएँगे? सैयद मोहम्मद गेसुदराज, जिन्हें बंदा नवाज़ कहते हैं, के नाम से भी जाना जाता है। तो दो, three one four two, three one four two D option. बार, वारकरी संप्रदाय के प्रमुख देवता कौन थे? विट्ठल थे। कौन थे? विट्ठल थे। तरन तारन नामक नगर की स्थापना, तरन तारन नामक नगर की स्थापना करने वाले सिख गुरु कौन थे? तो ये गुरु अर्जुन देव थे। ये सिख धर्म के पाँचवें गुरु थे, सिख धर्म के पाँचवें गुरु थे, जबकि गुरु रामदास चौथे नंबर के थे। और गुरु रामदास ने जो है, जो कह सकते हैं कि सिख गुरु की जो पदवी थी, ये पैतृक करते हैं। इन्हीं के बाद जो है मतलब एक प्रकार से वंशानुगत चलता है। गुरु गोविंद सिंह दसवें नंबर के थे, गुरु तेग बहादुर नौवें नंबर पे थे। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सोलहवीं शताब्दी में कर्नाटक में दासकूट आंदोलन से संबद्ध थे? तो ये है पुरंदर दास, पुरंदर दास। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस वैष्णव संत का जन्म वाराणसी में हुआ था? तो वल्लभाचार्य जी का जन्म और मृत्यु दोनों ही वाराणसी में होती है। निम्नलिखित सूफी शाखाओं में से किसमें संगीत निषिद्ध था? निषिद्ध है तो ये नक्शबंदिया संप्रदाय में, नक्शबंदिया सिलसिले में। मीर सैयद अली हमदानी, मीर सैयद अली हमदानी एक सूफी कवि थे। किस शाखा के? कुर, कुबराविया, कुबराविया शाखा के। किस के? कुबराविया शाखा के थे, ठीक है, कुबराविया शाखा, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, वहदत उल वजूदू, वहदत उल वजूदू, वजूद की अवधारणा जिसे अकबर का समर्थन प्राप्त था, का अभिप्राय क्या था? परम तत्व की एकता, परम तत्व की एकता। निम्नलिखित में से किसने स्त्रियों द्वारा परिवार एवं समाज में निभाई जाने वाली महत्वपूर्ण भूमिका की अपने उपदेशों में पहचान की थी? तो गुरु नानक ने की थी। भारत को इस्लामी रहस्यवाद की प्रथम पाठ्य पुस्तक कशफ उल महजूब तैयार करने का श्रेय जाता है। भारत को इस्लामी रहस्यवाद की प्रथम पाठ्य पुस्तक कशफ उल महजूब तैयार करने का श्रेय जाता है। इसके लेखक कौन थे? अली हुजा, अली हुजविरी, अली हुजविरी थे। अगला है, भारत में चिश्ती सूफियों ने विलायत नामक संस्था विकसित की, जिसका उद्देश्य निम्नलिखित में से किस एक से था? तो राज्य नियंत्रण से मुक्त आध्यात्मिक क्षेत्र। तो विलायत क्या था? यह राज्य नियंत्रण से मुक्त आध्यात्मिक क्षेत्र था, जिसका संबंध सूफियों से था। निम्नलिखित में से कौन सा एक, निम्नलिखित में से कौन सा एक साहित्य सूफी साहित्य का अंग है? खैर उल मजालिस, खैर उल मजालिस। इस्लाम शाह के काल में, इस्लाम शाह के काल में मह-, महदी आंदोलन का नेतृत्व किया था किसने? शेख अलाई ने। शेख अलाई ने। श्री ग्रंथ साहिब में भजन किसके नहीं? देखिए श्री ग्रंथ साहिब में धन्ना के, रैदास के, सैन के के भजन है, परंतु पीपा के नहीं है। धन्ना, रैदास, सैन के हैं, पीपा के नहीं है। सूफीवाद के दस अवस्थानों का वृतांत देने वाले दस मुकामी रेख्ता की इन्होंने रचना की थी। किसने की थी? तो ये रचना की थी आपकी मंसूर अल हल्लाज ने, मंसूर अल हल्लाज ने की थी। तो ये ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक युग में सही सुमेलित है, ये बताना। देखिए कौन सा सही सुमेलित है, चिश्ती संप्रदाय से। शेख हामिदुद्दीन नागौरी जो हैं, शेख हामिदुद्दीन नागौरी का संबंध चिश्ती सिलसिले से था, जिन्हें सुल्तान तरीकीन भी कहते हैं। जबकि शेख अब्दुल कादिर, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, इनका संबंध कादरी संप्रदाय से था, ठीक है, कादरी से था शेख अब्दुल कादिर जिलानी। वहीं कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनका संबंध चिश्ती सिलसिले से था। ख्वाजा बाकी बिल्लाह, ये नक्शबंदी सिलसिला के संस्थापक थे, ख्वाजा बाकी बिल्लाह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित संतों में से किसे उसके अनुयायी विष्णु का अवतार मानते थे? चैतन्य को। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित सूफियों में से किसने वहादत, वहादत उल शुहूद मत का समर्थन किया था? ये किया था किसने? हजरत निजामुद्दीन औलिया ने वहादत उल शुहूद मत का। अगला है, कौन प्रसिद्ध सूफी संत अवध में पैदा हुए थे? तो ये कौन थे, कौन से थे? तो ये थे आपके नासरुद्दीन महमूद चिरागे दिल्ली। नासरुद्दीन महमूद चिरागे दिल्ली का जो जन्म है अवध में हुआ था। दक्कन में चिश्तिया, दक्कन में चिश्ती सिलसिला का की प्रसिद्धि के कारक कौन थे? तो ये थे गेशु दराज। कौन थे? गेशु दराज थे, ठीक है। इनका पूरा नाम क्या था? ख्वाजा सैयद मोहम्मद गेशु दराज, चिश्तिया संप्रदाय, चिश्तिया संप्रदाय संबंधित थे। तो इन्हें बंदा नवाब, बंदा नवाज की उपाधि दी गई थी, ख्वाजा सैयद मोहम्मद गेसु दराज, ठीक है। उपनाम इनका गेसु दराज था बड़े बालों की वजह से। देखिए बहमनी साम्राज्य की स्थापना जो कि आपका साउथ में होती है, स्थापना के बाद कर्नाटक में गुलबर्गा, गुलबर्गा, सॉरी, गुलबर्गा को अपनी शिक्षा का केंद्र बनाया तथा स्थायी रूप से यहाँ बस जाते हैं। तो देखिए बहमनी शासक फिरोज शाह बहमनी ने इन्हें दक्षिण आने को कहा था तथा उसने इन्हें चार ग्राम अनुना, अनु, सॉरी, अनुदान में भी दिया था, ठीक है। और गेसुदराज के बाद चिश्तिया संप्रदाय तीन शाखाओं में विभाजित हो जाता है, साबरी शाखा, हुसैनी शाखा और हमजा शाही शाखा। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। नरसिंह मेहता किस भक्ति शाखा से जुड़े थे? नरसिंह मेहता का संबंध जो है वैष्णव भक्ति शाखा से था। किससे था? वैष्णव भक्ति शाखा से। भगवत गीता का टीका, भगवत गीता की टीका, टीका भावार्थ दीपिका के लेखक कौन थे? ज्ञानेश्वर थे, ज्ञानेश्वर थे। संत तुकाराम का संबंध, संत तुकाराम का संबंध कहाँ से था? महाराष्ट्र से था। कहाँ से? महाराष्ट्र से था, ठीक है, संत तुकाराम। तो देखिए महाराष्ट्र में आपका एक सेकंड, थोड़ा सा संत तुकाराम जी के बारे में यदि बात करें तो इनका संबंध जो है महाराष्ट्र से रहता है। इनका जन्म आपका महाराष्ट्र के पूना के देही में हुआ था और इनका जो टाइम पीरियड रहता है वो पंद्रह सौ अट्ठानवे में इनका जन्म होता है और सोलह सौ पचास में इनकी मृत्यु होती है। ये किस मुगल शासक के समकालीन थे? तो ये शाहजहां के, किसके? शाहजहां के समकालीन थे। ध्यान रखिएगा, कई बार पूछा जाता है तो तुकाराम जी जो हैं ये शाहजहां के समकालीन थे। महाराष्ट्र के भक्ति आंदोलन के संतों में तुकाराम सर्वाधिक महत्वपूर्ण माने जाते हैं और इन्हें महाराष्ट्र में वारकारी संप्रदाय का संस्थापक माना जाता है और ये हिंदू मुस्लिम एकता के समर्थक थे तथा जाति पाति और ऊंच नीच को नहीं मानते थे।
इनकी ईश्वर की अवधारणा कबीर के निरंकरी, निरंकारी ईश्वर की अवधारणा से मिलती है। और शिवाजी तुकाराम के प्रति बहुत श्रद्धा रखते थे। इनके उपदेश भी अभंगों के रूप में संकलित है, अभंगों। तो संत तुकाराम जी के बारे में याद रखिएगा, महाराष्ट्र में वारकरी संप्रदाय का संस्थापक इन्हें ही माना जाता है। अगला है, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी किस सिलसिले से संबंधित थे? चिश्ती सिलसिले से संबंधित थे। कौन प्रसिद्ध चिश्ती संत था जिसका मकबरा फतेहपुर सिकरी में निर्मित किया गया? तो ये कौन थे? शेख सलीम चिश्ती। शेख सलीम चिश्ती का इनकी उपाधि थी शेख अल हिंद। इनकी उपाधि क्या थी? शेख शेख अल हिंद। ये अकबर के समकालीन थे। शेख सलीम चिश्ती जो हैं ये अकबर के समकालीन थे, ध्यान रखिएगा। और ये 24 बार मक्का की इन्होंने यात्रा की थी। कितनी बार? 24 बार मक्का की यात्रा की थी। तो इस चीज को भी आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो इनका मकबरा कहाँ पे है? आगरा के फतेहपुर सिकरी में है, ठीक है। देखिए, इन्हीं के आशीर्वाद से अकबर के पुत्र सलीम का जन्म हुआ था और इन्हीं के नाम पर अपने पुत्र का नाम उसने सलीम रखा था। और इनकी मृत्यु भी जो है अकबर के, मतलब अकबर के ही, अकबर के जीवन काल में हुई थी। आगे बढ़ते हैं। अगला है निम्नलिखित में से चिश्ती संप्रदाय का भारत में संस्थापक किसे माना जाता है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को माना जाता है, ठीक है। शियरुल, शियरुल औलिया अधोलिखित किस लेखक की रचना है? तो ये जो है आपकी किसकी रचना है? ये आपका अमीर खुर्द की रचना है। किसकी है? अमीर खुर्द की रचना है। अगला है निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने शेख निजामुद्दीन औलिया को गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी थी यदि व्यक्तिगत रूप से सम्मान व्यक्त करने में विफल होते हैं तो? मुबारक शाह खिलजी ने धमकी दी थी। किसे? शेख निजामुद्दीन औलिया को। निम्नलिखित सूफियों में से किसे उस समय का कुतुब कहा गया? किसे उस समय का कुतुब कहा गया? शाह मोहम्मद गौस को, शाह मोहम्मद गौस को कहा गया था। अगला है निम्नलिखित सूफियों में से किसे इल्तुतमिश ने पिता कहकर संबोधित किया था? शेख नजीमुद्दीन नक्श, नक्शबी को, शेख नजीमुद्दीन नक्शबी को। ख्वाजा बाकी बिल्लाह किस सूफी सिलसिले से संबंधित? ख्वाजा बाकी बिल्लाह जो है, ख्वाजा बाकी बिल्लाह नक्शबंदियों से, ठीक है। ख्वाजा बाकी बिल्लाह का संबंध किससे है? नक्शबंदिया से रहा है और ये नक्शबंदिया संप्रदाय से संबंधित। और ध्यान रखिएगा, ख्वाजा बाकी बिल्लाह ही जो है नक्शबंदी या सिलसिलाए ख्वाजगान, जिसे नक्शबंदी नक्शबंदी सिलसिला कहते हैं साधारण रूप से, ये इसके संस्थापक थे। भारत में संस्थापक कौन थे? ख्वाजा बाकी बिल्लाह थे। जबकि नक्शबंदी जो सिलसिला इसके संस्थापक जो माने जाते हैं ख्वाजा बहाउद्दीन माने जाते हैं, ख्वाजा बहाउद्दीन माने जाते हैं और भारत में ख्वाजा बाकी बिल्लाह थे। और ध्यान रखिएगा, जो मुगल बादशाह रहते हैं बाबर और औरंगजेब, ध्यान रखिएगा बाबर और औरंगजेब जो है वो नक्शबंदी सिलसिला के ही अनुयायी थे, नक्शबंदी सिलसिले के। औरंगजेब के बारे में तो आपको पता होगा, परंतु बाबर भी था, तो याद रखिएगा बाबर और औरंगजेब दोनों ही नक्शबंदी सिलसिले के अनुयायी थे। आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित सूफी संत, सूफी कृत्यों में से कौन सी पुस्तक ग्यारहवीं शताब्दी के शुरू में लाहौर में रची गई थी? तो ये कौन सी पुस्तक थी? कशफुल महजूब। कशफुल महजूब। निम्नलिखित सूफियों में से कौन, निम्नलिखित सूफियों में से कौन स्त्रियों की वेशभूषा धारण करते थे? तो ये कौन थे? शेख मूसा। शेख मूसा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने सूफी संप्रदाय संप्रदाय में सर्वप्रथम फना का प्रयोग किया था? अबू यजीद ने। अबू यजीद ने सिख धर्म में लंगर किसने प्रारंभ किया था? गुरु नानक ने। पहले जो इसके सिख धर्म के पहले जो गुरु थे, गुरु नानक, इन्होंने। निम्नलिखित में से कौन निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था? अमीर खुसरो। निजामुद्दीन औलिया का शिष्य अमीर खुसरो थे। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा अमीर खुसरो के बारे में। इसके अतिरिक्त आपके शेख सिराजुद्दीन उस्मानी, शेख सिराजुद्दीन उस्मानी और अमीर खुसरो दोनों ही शिष्य थे। अमीर खुसरो को तरकुल्लाह की उपाधि दी जाती है, जबकि शेख सिराजुद्दीन उस्मानी को आईने हिंद की उपाधि दी जाती है। आगे बढ़ते हैं, खान का खान का क्या था? तो ये सूफी संतों का निवास स्थान होता है। ठीक है, वहीं चिश्ती चिश्तिया संप्रदाय के निम्नलिखित सूफी संतों में से किस एक को चिरागे देहलवी कहा जाता है? चिरागे देहलवी, ये शेख नासिरुद्दीन को कहा जाता है। किसे? शेख नासिरुद्दीन को चिरागे देहलवी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन भेदाभेद सिद्धांत में विश्वास करते थे? भेदाभेद सिद्धांत में तो निम्बकाचार्य। कौन करते थे? निम्बकाचार्य करते थे। किसका सिद्धांत था? निम्बकाचार्य का भेदाभेद। फवाइद उल फवाइद उल फवाद नामी पुस्तक नामी पुस्तक शेख निजामुद्दीन औलिया की बातचीत का वितरण है। इसका संकलन निम्न से किसने किया था? इसका संकलन जो है अमीर हसन सिजजी ने, अमीर हसन सिजजी इस इन्होंने किया था। किस भक्ति संत के शिष्यों के प्रयास से वृंदावन एक तीर्थ स्थल हो गया? वृंदावन तो चैतन्य के, चैतन्य ने यहाँ पर कई बार यात्रा की थी वृंदावन की, तो ध्यान रखिएगा चैतन्य जी के बारे में, जिन्हें विष्णु का अवतार भी माना जाता है। ठीक है, चैतन्य जी को विष्णु का अवतार माना जाता है। और बंगाल का शासक जो हुशंग शाह था, ये हुशंग शाह के गुरु थे और उड़ीसा के पुरी पुरी के जो प्रताप रुद्रदेव राजा थे, उनके भी ये क्या थे? गुरु थे। ठीक है, इन्होंने वृंदावन की कई बार यात्रा की थी और उसे आधुनिक रूप देने का कार्य किया और इन्होंने भक्ति के क्षेत्र में कीर्तन प्रथा की शुरुआत की थी। आगे बढ़ते हैं। प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो किस सूफी संत के अनुयायी थे, अनुगामी थे? तो ये शेख निजामुद्दीन औलिया के ही शिष्य थे। आगे बढ़ते हैं। विष्णु के विष्णु के रूप विठोबा का की उपासना प्रचलित की थी, किस प्रचलित थी कहाँ पर? महाराष्ट्र में। कहाँ प्रचलित थी? महाराष्ट्र में थी। अगला है दस्तार बन, दस्तार बंदान, दस्तार बन, बंदान कौन कहलाते थे? तो ये आपके उलेमा थे। दस्तार बंदान उलेमा कहलाते थे। कौन कहलाते थे? उलेमा। मतलब उलेमा को ही दस्तार बंदान कहते थे। आगे बढ़ते हैं। कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति से उसका धर्म संप्रदाय जाति ना पूछे, यह कथन किसका है? तो यह कथन आपका रामानंद जी का है। किसका है? रामानंद जी का है।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, बताना सत्य कौन से हैं। देखिए, बीजक संत दीनदयाल के उपदेशों का एक संकलन नहीं, बीजक जो है दादू दयाल का नहीं है, ठीक है, ये कबीर का है। पुष्टि मार्ग के दर्शन को मध्वाचार्य ने प्रतिपादित किया था, नहीं, पुष्टि मार्ग का दर्शन मध्वाचार्य का नहीं है। तो ये दो के दोनों कथन क्या है, गलत है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से, मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस संत का जन्म जो है प्रयाग में हुआ था? तो किसका जन्म हुआ था? रामानंद जी का, रामानंद जी का। कबीर एवं धर्मदास के मध्य संवादों का संकलन का शीर्षक क्या है? तो अम, अमर मूल है। क्या है? अमर मूल। निम्नलिखित में से कौन इस्लाम से प्रभावित था? चैतन्य, मीराबाई, नामदेव, वल्लभाचार्य में। इसमें से जो है नामदेव, नामदेव जो है ये आपका इस्लाम से प्रभावित थे, नामदेव जी, ठीक है। तो देखिए नामदेव का संबंध महाराष्ट्र से है और इनका जो टाइम पीरियड है, मतलब जन्म 1270 में होता है और मृत्यु 1350 में होती है। इनका जन्म महाराष्ट्र के पंढरपुर में हुआ था। इनके गुरु संत ज्ञानेश्वर थे। प्रारंभ में ये डाका डालते थे, बाद में इन्होंने दर्जी का पेशा अपना लिया। इन्होंने ब्राह्मणों की प्रभुसत्ता को चुनौती दी तथा जातिवाद का विरोध किया था। इन्होंने मूर्ति पूजा, व्रत, उपा, उपवास, तीर्थ यात्रा आदि का विरोध किया। ये इस्लाम से प्रभावित थे। इनके उपदेश इतने प्रसिद्ध हुए कि इन्हें आदि ग्रंथ में स्थान दिया गया नामदेव के। इनके भक्त गीत अभंग के नाम से प्रसिद्ध हैं। आगे बढ़ते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? तो ये जो है आपका ख्वाजा उस्मान हारूनी के, उस्मान हारूनी के। कौन सूफी संत महबूब ए महबूब ए इलाही कहलाता था? तो ये थे शेख निजामुद्दीन औलिया, शेख निजामुद्दीन औलिया महबूब ए इलाही कहलाते थे। निम्नलिखित में से किसे शेख उल हिंद की, किसे शेख उल हिंद की उपाधि दी गई थी? तो शेख उल हिंद की उपाधि जो है शेख सलीम चिश्ती को, शेख सलीम चिश्ती को दी गई थी, शेख उल हिंद की। ये अकबर के समकालीन थे और फतेहपुर सिकरी में ही इनकी दरगाह है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय भारतीय इतिहास में सूफीवाद के संदर्भ में निर्मित कथनों पर विचार कीजिए। शेख अहमद सरहिंदी इब्राहिम लोदी का समकालीन था? नहीं, शेख अहमद सरहिंदी अकबर और जहांगीर का समकालीन था। तो पहला गलत हो गया। दूसरा, शेख नासिरुद्दीन चिराग दिल्ली शेख निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था, ये कथन सही है। औरंगजेब शेख सलीम चिश्ती का समकालीन था। औरंगजेब जो है शेख सलीम चिश्ती का समकालीन था नहीं, अकबर था। अकबर जो है शेख सलीम चिश्ती का समकालीन था। तो तीसरा भी गलत हो गया, पहला गलत, तीसरा गलत। भारत में सूफियों की कादरी पद्धति सबसे पहले शेख निया नियामतुल्ला और मखदूम मोहम्मद जिलानी द्वारा लागू की गई थी। दूसरा चौथा सही है, डी ऑप्शन। बारह बारह मासा की रचना किसने की थी? बारह मासा की रचना जो है ये की गई थी मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर निर्माण हेतु भूमि अनुदान में दी थी? अकबर ने। शेख सलीम चिश्ती की समाधि कहां पर है? फतेहपुर सीकरी में।
सिखों को एक सैन्य लड़ाकू जाति के रूप में परिणित करने का प्रारंभ किया था किसने? प्रारंभ किया था किसने? तो ये किया था आपका गुरु हरगोबिंद। ये छठे नंबर के गुरु थे, सिखों के छठे गुरु थे। और वहीं गुरु तेग बहादुर नौवें नंबर के थे, गुरु अर्जन देव पाँचवें नंबर के थे, गुरु गोबिंद सिंह दसवें नंबर के थे। दो सूचियाँ सूफी शब्दावली और उसका अर्थ। फुतू का मतलब होता है बिना, बिन मांगा ऐच्छिक दान। वलायत आध्यात्मिक क्षेत्र को कहते हैं तो वन टू। बरकत एक सूफी की आध्यात्मिक पवित्रता। मलफूज सूफी संत का वार्तालाप। चार, वन टू थ्री फोर, ये ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? देखिए, शहाबुद्दीन सुहरावर्दी की रचना है अवारिफ उल मवारिफ, अल हुजवेरी की रचना है कश्फ उल महजूब, इबन अल अरबी की रचना है फुशुश अल हिकाम, अल गजाली की रचना तहजीब अल अखलाक नहीं, तहजीब अल अखलाक जो है ये पत्रिका है किसकी? सर सैयद अहमद खान की। यहाँ पे डी वाला सही नहीं है। वह चिश्ती संत कौन थे जिनके प्रति शहाबुद्दीन गौरी बहुत अनुकूल था? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के प्रति, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी समकालीन थे किसके? इल्तुतमिश के थे। दो सूचियाँ दी गई हैं। बाबा फरीद ये चिश्तिया संप्रदाय संबंधित थे, बाबा फरीद जो है चिश्तिया संप्रदाय से संबंधित थे, ठीक है। वहीं शेख हमीद हमीदुद्दीन नागौरी जो है सुहरावर्दी संप्रदाय, सुहरावर्दी संप्रदाय से। और मियाँ मीर का संबंध किससे था? मियाँ मीर का कादरी शाखा से था। और शाह वलीउल्लाह का, शाह वली उल्लाह का संबंध नक्शबंदिया शाखा से था। यहाँ पे आपका three two three one four B option हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से सिख गुरु द्वारा गुरुमुखी लिपि का आरंभ किया गया था? गुरुमुखी लिपि का आरंभ जो है ये गुरु अंगद देव करते हैं, ये दूसरे नंबर के सिख गुरु थे। प्रेम वाटिका की रचना किसने की थी? रशखान ने। रशखान ने प्रेम वाटिका की रचना की थी। पटना में किस गुरु का, सिख गुरु का जन्म हुआ था? तो जो दसवें नंबर के गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, इनका जन्म पटना में हुआ था। हरगोबिंद छठे नंबर के थे, हरगोबिंद जो है छठे नंबर के थे। तेग बहादुर नौवें नंबर के थे, नानक जी पहले नंबर पे थे। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।